math master और अपना यूट्यूब चैनल में स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे समय और दूरी। देखिए, समय और दूरी के तीन पार्ट यूट्यूब पर वीडियो हम अपलोड कर दिए थे। आज हम लोग को केमा पार्ट है, चौथा पार्ट है। तो चौथा पार्ट में हम लोग क्या पढ़ेंगे? हम लोग पढ़ेंगे औसत दूरी। देखिए, आप लोगों को सामने जो वीडियो आप दे रहे हैं तो आज अच्छा वीडियो है। तो वीडियो जब आप लोगों को अच्छा लगेगा ना तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कॉमेंट भी कीजिएगा। तो हम लोग हेडिंग देते हैं समय और दूरी चाल। देख, आप लोग बने रहिएगा मेरे साथ। तो देखिए टाइम हो गया, इसी डिस्टेंस, आई हो गया आपका स्पीड। चलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, समय बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, समय। डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, दूरी बोलते हैं। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, चाल बोलते हैं जी। क्या बोलते हैं, चाल बोलते हैं। चलिए देखिए, आपको हम पहला टाइप पढ़ा रहे हैं, type number type number first पढ़ा रहे हैं। स्टार लगा के लिखिएगा। जैसे देखिएगा, आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा तो आप लोग को अवश्य समझ में आएगा। देखिएगा, पॉइंट ए है, पॉइंट ए है, पॉइंट बी की तरफ जाता है। पॉइंट ए है या ये पॉइंट बी है। जो एक्स है जो बी की तरफ जाता है कितना, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। ए है जो बी की तरफ, ए है जो बी की तरफ एक्स जाता है, एक्स, एक्स जाता है किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। और बी है जो बी आता है ए की तरफ बाई किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो चलिए इसका फार्मूला क्या बनेगा, इसका फार्मूला बनेगा टू हो जाएगा और एक्स बाई हो जाएगा। चलिए अब बटा हो जाएगा नीचे में, ऊपर में टू एक्स बाई हो गया और नीचे में हो जाएगा एक्स प्लस बाई हो जाएगा। इसका यही फार्मूला हो गया जी। चलिए इसका क्या हो गया, इसका यही फार्मूला हो गया। इस पे हम लाते हैं, आप लोगों को सवाल लाते हैं, तो सवाल लाएंगे तो आप लोगों को समझ में चलाएगा। देखिए सवाल दिया हुआ, हम बताए थे ना कि आपको औसत चाल निकालना। देखिए पढ़िए, पहले सवाल पढ़िएगा तो आप लोग को समझ में आएगा। क्या बोल रहा है, एक व्यक्ति का स्थान ए से स्थान बी तक 12 किलोमीटर प्रति घंटा की घंटा की चाल से जाता है जी, जबकि स्थान बी से स्थान ए को ए को 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है आता है तो व्यक्ति का व्यक्ति का औसत चाल निकालना है। तो हम औसत चाल का फार्मूला बताए थे आप लोगों का कि औसत औसत चाल का फार्मूला होता है कहो जी टू एक्स वाई और बटा होता है एक्स प्लस वाई, फार्मूला बता दिए थे आप लोगों का। टाइप नंबर फर्स्ट में देख रहे हैं, तो इसका फार्मूला क्या होगा, टू एक्स वाई और बटा एक्स प्लस वाई। चलिए टू है तो टू लिखेंगे, गुना करेंगे। देखिए ए का मान दिया हुआ है बारह किलोमीटर प्रति घंटा, तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा करेंगे। बी का मान दिया हुआ कितना, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, तो पंद्रह करेंगे, बटा जोड़ेंगे बारह प्लस पंद्रह। चलिए इसको सोल्व करेंगे तो इसको गुना इसको कीजिए, इसको रहने दीजिए, चाहे इसको कर दीजिए बारह दूना चौबीस कर देंगे और गुना कर देंगे पंद्रह, और इसको जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। सत्ताईस हो गया। चलिए इसको काटेंगे तो कटेगा, इसको हम लोग तीन से काटते हैं तो तीन तीन नौ और तीन आठ चौबीस हो जाएगा। इसको तीन से काटेंगे तो तीन तीन नौ और तीन पच्चे पंद्रह, इसको गुना करेंगे तो पन्नी आठी चालीस बट्टा हो जाएगा थ्री। इसको पूर्णांक में तोड़ दीजिए, तो इसको पूर्णांक में तोड़िएगा तो तेरह पूर्णांक, इसको जोड़िए भागा दीजिए, चालीस में भागा दीजिएगा तीन से तो एक मतलब है तीन रहेगा, एक उतरेगा जीरो होगा, तीन तीन नौ हो जाएगा, तीन तीन नौ होगा तो घटेगा तो एक, तो तेरह पूर्णांक एक बटा थ्री, तो इसका हो जाएगा तेरह पूर्णांक एक बटा थ्री। यह तो हो गया आपका आंसर। औसत चाल कितना हो गया आपका, तेरह पूर्णांक एक बटा थ्री, यह हो गया आंसर हो गया। देखिएगा ऑप्शन नंबर कौन मैच किया, तो ऑप्शन नंबर बी वाला हो गया। हम लोग दूसरा टाइप देखेंगे। देखिए टाइप नंबर हम दूसरा पढ़ेंगे, टाइप नंबर फर्स्ट तो हम लोग देख लिए, अब टाइप नंबर हम लोग टू पढ़ेंगे। देखिएगा जैसे कि पॉइंट ए है, देखिएगा आप लोग गौर से देखिएगा, जब वीडियो आपको अच्छा लगेगा ना तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। देखिए पॉइंट ये है, पॉइंट ए से जाता है बी तक जी। चलिए पॉइंट बी से जाता है सी तक जाता है, और पॉइंट सी से आपको कहाँ डी तक जाता है, कहाँ तक जाता है, डी तक जाता है। समझिएगा पॉइंट ए है, ये पॉइंट ए से बी तक जाता है, बी से सी तक जाता है, सी से डी तक जाता है। गौर से आप लोग देखिएगा, समझिएगा तो आप लोगों को समझ में अच्छा से आएगा। देखिए मान लिया कि एक्स है, एक्स है जो एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बी तक जाती है, एक्स है जो एक्स, एक्स, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बी तक जाती है, बाई, बाई किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से सी तक जाती है। चलिए आओ, आओ जेड है जो ए जेड है जो किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, देखिएगा जेड किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से डी तक जाता है, कहाँ डी तक जाता है, तो इसका औसत चाल देखिएगा, इसका औसत चाल क्या हो जाएगा, इसको औसत चाल निकालेंगे फॉर्मूला, तो इसको हम लिए एक दो तीन है तो थ्री एक्स बाई जेड हो जाएगा। चलिए थ्री एक्स बाई जेड होगा, चलिए इसको करेंगे नीचे तो एक्स बाई हो जाएगा प्लस बाई जेड होगा प्लस एक्स जेड हो जाएगा। यही आपका फार्मूला हो गया। क्या हो गया आपका फार्मूला हो गया। समझिएगा फिर से, तो इसको एक बार हम फिर से समझाते हैं। जैसे पॉइंट ए है, गौर से देखिएगा, पॉइंट ए से पॉइंट ए से जाता है बी तक, जो एक्स, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा के बी तक जाता है, बी है जो सी तक जाता है बाईस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से।
सी है जो डी तक जाता है जेड किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो हमारा निकालना है औसत चाल निकालना है जी। हम लोग को क्या निकालना है? औसत चाल निकालना है। तो औसत चाल बराबर फार्मूला होता है थ्री कर दिए एक्स बाई जेड हुआ। अब बटा करेंगे तो एक्स बाई यहाँ पे करेंगे एक्स बाई, तो एक्स बाई हो गया। फिर ये क्या करना है जेड बाई, तो जेड बाई करेंगे, फिर करेंगे एक्स जेड। तो ये आपका फार्मूला होगा। इस पर हम सवाल लेंगे तो आप लोग को पूर्ण तरह से समझ में आएगा। तो इस पर हम कुछ सवाल लेते हैं। देखिएगा दूसरा टाइप का सवाल है, इस पे हम लाए हैं बोर्ड पे। देखिएगा क्या कह रहा है सवाल में, क्या कह रहा है, क्या निकालना है, क्या डाटा देल है, उसको पहले पढ़ेंगे। क्या बोल रहा है, यदि तीन असमान चाल क्रमशः 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पंद्रह बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल तथा 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तीन समान दूरियां तय कर की गई तो हो तो पूरी यात्रा का औसत चाल निकालना है। तो हम लोग को क्या निकालना है, औसत चाल निकालना है जी। औसत चाल का फार्मूला आप लोगों को हम बताए थे, औसत चाल का फार्मूला। तो हमको क्या निकालना है, औसत चाल निकालना है। तो चाल, औसत चाल क्या होगा, ये हो जाएगा थ्री एक्स बाई हो जाएगा और जेड हो जाएगा। अब बटा करेंगे X Y plus Y Z और प्लस हो जाएगा आपका एक्स जेड। चलिए इस पे मनवा हम रखेंगे, मनवा रख के पुट करेंगे। तो इसमें क्या है, थ्री है तो थ्री करेंगे। देखिए पहला को, पहला एक्स कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, तो यहाँ पे दस लिखेंगे। दूसरा कितना हो जाएगा, बारह, तो बारह लिखेंगे। तीसरा कितना आपका है, तीसरा है आपका पंद्रह, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पंद्रह लिखेंगे, बटा करेंगे। चलिए बटा में क्या करना है, इसको कर कीजिए तो कितना हो जाएगा, दस गुना बारह हो जाएगा, प्लस करेंगे एक्स बाई एक्स बाई, फिर बाई जेड, तो बाई वाला ही हो जाएगा बाई जेड पंद्रह, बारह गुने पंद्रह प्लस, फिर करेंगे एक्स जेड, तो एक्स वाला दस हो जाएगा और जेड वाला हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। चलिए उसका बाद सोल्व करेंगे, इसको थ्री थ्री गुना एक सौ बीस कर देते हैं, आई हो जाएगा पंद्रह। चलिए इसको गुना के करेंगे नीचे वाला के तो हो जाएगा 120 प्लस, इसको गुना कीजिएगा 12 15 में गुना कीजिएगा तो 180 हो जाएगा, तो यहाँ पे 180 हो जाएगा, प्लस इसको कीजिएगा तो आपका डेढ़ सौ हो जाएगा। कितना हो गया, डेढ़ सौ। देखिए इसको एजा पे बना देते हैं, चाहे यहाँ पे बनाते हैं, देखिएगा तो इसको लिख सकते हैं कि थ्री गुना एक सौ बीस और गुने पंद्रह, अब बटा इसको पूरा जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपका, साढ़े चार सौ आ जाएगा, साढ़े चार सौ। इससे जीरो से जीरो कट जाएगा, इसे काटिएगा तो पंद्रह पैंतालीस हो जाएगा, तीन से तीन एक कट जाएगा, तो आपका क्या बच गया, बारह बच गया। क्या चीज में आंसर आया, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो यहाँ पे लिखेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में। तो आपका औसत चाल कितना हो गया, आपका औसत चाल आ गया बारह किलोमीटर प्रति घंटा। आपका औसत चाल कितना आ गया जी, आपका औसत चाल आ गया बारह किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए ऑप्शन नंबर कौन इसमें है, तो ऑप्शन नंबर ए है। चलिए हम लोग देखेंगे टाइप्स तीसरा देखेंगे।
देखिएगा तीसरा सवाल बोर्ड पे, देखिए पहले क्या दिया उसको बारे में पढ़ेंगे। एक व्यक्ति 10 किलोमीटर की दूरी दो घंटा में तय करता है, 20 किलोमीटर की दूरी तीन घंटा में तय करता है तथा पाँच किलोमीटर की दूरी 30 मिनट में तय करता है। तो उस व्यक्ति द्वारा कुल कुल दूरी तय करने में औसत चाल क्या होगी? आपसे पूछ रहा, औसत चाल पूछ रहा है जी। तो हम आपको बताए थे कि औसत चाल का फार्मूला होता है जी, औसत चाल का फार्मूला होता है कुल कुल दूरी बटा कुल दूरी बटा कुल दूरी बटा कुल समय होता है, समय होता है। चलिए कितना 10 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है तो कुल दूरी जोड़ेंगे ऊपर 10 हो जाएगा, प्लस फिर जा रहा है कितना 20 किलोमीटर की दूरी तय किया, फिर कितना है आपका 15 है तो 15 यहाँ पे लिखें। चलिए बटा करेंगे, आप कुल दूरी जोड़ दिए तो कुल समय नीचे जोड़ेंगे, तो कितना समय ले रहा है दो घंटा, तो दो घंटा करेंगे, फिर प्लस फिर कितना है तीन घंटा, तो यहाँ लिखेंगे तीन घंटा, प्लस करेंगे। देखिएगा तीस मिनट कह रहा है, सब है घंटा में, ये मिनट में दिया हुआ है, तो इसको हम घंट देखिए मिनट में है तो इसको घंटा में चेंज करेंगे तो एक बटे टू लिखेंगे। देखिएगा तीस मिनट में दिया हुआ, इसको घंटा में चेंज किए तो एक बटा टू हो गया। उसको बाद इसको सोल्व करते हैं, इसको जोड़िएगा तो दस, अब बीस तीस पाँच पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस बटा इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा तीन दो पाँच, अब प्लस एक बटे टू हो जाएगा। चलिए पैंतीस को रहने देते हैं ऊपर में, इसको एलसीएम लेंगे तो दो हो जाएगा, इसको करेंगे तो दस प्लस एक हो जाएगा। चलिए तो इसको हम करते हैं तो पैंतीस हो जाएगा ये, देखिएगा समझिएगा पैंतीस और दो चल जाएगा ऊपर, दो चल जाएगा ऊपर और नीचे हो जाएगा ग्यारह। इसको कीजिएगा तो कितना हो जाएगा पैंतीस दूनी सत्तर बटा हो जाएगा ग्यारह। इसको सोल्व किए, देखिए आप लोगों को सोल्व करने के लिए आता होगा, तो इसको कितना कर दिए सत्तर बटा ग्यारह, इसको पूर्णांक तोड़ेंगे तो छः पूर्णांक चार बटा ग्यारह, इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका औसत चाल, इसको औसत चाल कितना हो गया, इसका औसत औसत चाल छः पूर्णांक चार बटा ग्यारह, यह क्या हो गया आंसर हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन मिला, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला हो गया। हम लोग देखेंगे चौथा सवाल को देखेंगे, देखिएगा चौथा सवाल दिया हुआ है, देखिए इसको पहले पढ़ते हैं। एक व्यक्ति 10 किलोमीटर की दूरी पाँच किलोमीटर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और 12 किलोमीटर की दूरी चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा 15 किलोमीटर की दूरी तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है जी, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल निकालना है। क्या निकालना है, उसकी औसत चाल निकालना है। तो पहले इसमें हम क्या निकाल देते हैं, समय निकाल देते हैं। तो समय बराबर फार्मूला अगला वीडियो में हम बताए थे कि समय बराबर फार्मूला दूरी बटा चाल होता है। तो इसको हम लिखेंगे दूरी बटा दूरी बटा चाल करेंगे। चलिए इसको दूरी बटा चाल, इसका दूरी दिया हुआ है, प्रत्येक को पहले निकाल, इसका दूरी कितना दिया हुआ है तो दस दिया हुआ है, इसका समय कितना दिले है पाँच दिले है, तो इसको काटेंगे तो पाँच दूनी दस, समय कितना हो गया दो हो गया। फिर इसका निकाल देंगे तो बारह है, बारह बार सबको निकाल देंगे तो बारह बटा करेंगे, इसका दूरी दिले है और इसका समय दिला है चार, तो इसका चार से डिवाइड करेंगे तो चार तिया बारह। अब फिर निकाल देंगे इसका, तो अब दिला है पंद्रह, पंद्रह और इसका समय कितना हो जाता है, कितना की चाल से चल रहा है तो तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, तो पाँच हो गया। हमको क्या निकालना है, हमको औसत चाल निकालना है, तो औसत चाल का फार्मूला क्या होता है, औसत, औसत चाल का फार्मूला क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल दूरी बटा कुल समय होता है। कुल दूरी बटा क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल समय होता है। चलिए इसका कुल दूरी कितना कितना है, तो दूरिया तो यही रह जाएगा, दूरिया हो गया दस, सबको ऐड करेंगे, फिर दूरिया हो गया बारह तो बारह करेंगे प्लस, फिर दूरिया कितना है पंद्रह, तो पंद्रह को यहाँ पे लिखेंगे, बटा करेंगे। आपका समय तो ये नहीं निकालना है, हम तो समय निकाले थे, अब इस समय ये तो इसको से मतलब नहीं है, अब इससे मतलब होना चाहिए। इसका समय कितना निकल गया, पहला का कितना है टू है तो टू करेंगे प्लस, फिर थ्री है तो थ्री करेंगे, फिर प्लस फाइव निकाल के लाए तो फाइव करेंगे, जोड़िए इसको कितना होगा तो सत्ताईस हो गया, सत्ताईस में सात दस जोड़िएगा तो हो जाए कितना सैंतीस बटा, इसको जोड़िएगा तो पाँच तीन आठ हो जाएगा, पाँच तीन आठ आठ नौ दस, ये हो जाएगा दस हो गया। इसको कीजिए घसकाइएगा तो थ्री दशमलव सेवन हो जाएगा। तो इसका औसत चाल कितना आ गया, इसका औसत चाल आ गया थ्री दशमलव सात हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन है, ऑप्शन नंबर डी हो गया, ऑप्शन नंबर डी वाला हो गया। चलिए देखिए वीडियो आज अच्छा लगा होगा आप लोगों को, बहुत अच्छा वीडियो था, औसत चाल से सवाल पूछता है, तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा, लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। आप वेलकम घंटी भी दबा दीजिएगा कि जब जब वीडियो अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन चल जाएगा।